स्वागत है दोस्तों आपका amplifier World चैनल में। देखिए दोस्तों, मुझे एक कंप्लीट एम्पलीफायर बनाने का रिक्वेस्ट काफ़ी दिन से मिल रहा था। हालांकि जो मेरा फ्रेंड सर्कल है उन्हीं में से मेरे दोस्त हैं शिवम, उन्होंने ही मुझे बोला था कि भाई मुझे कंप्लीट एम्पलीफायर बना कर दो, मुझे प्रोग्राम के लिए चाहिए। हालांकि इस तरीके के एम्पलीफायर में डील तो नहीं करता, लेकिन क्या करें, फ्रेंड सर्कल में रहते हैं और आप amplifier World चैनल चला रहे हैं और आप एक कंप्लीट एम्पलीफायर भी नहीं दे सकते, ऐसी बातें सुनने को मिल रही थी। तो इसका सिंपल सॉल्यूशन मुझे मिला एम्पलीफायर कनेक्शन चैनल पर। देखिए वहाँ से मुझे इस टाइप का ये कैबिनेट आसानी से मिल गया, तो ये कैबिनेट मैंने वहाँ से परचेस कर लिया। ये बहुत ही बढ़िया लुक है इस कैबिनेट का, मतलब इसके अंदर लेफ़्ट राइट दो चैनल पावर सप्लाई के स्विचेस वगैरह, पीछे फ़ैन और जो एक्सेसरीज़ रहती है, यानी कि जिसके लिए मुझे इधर उधर भटकने की ज़रूरत ना पड़े, वो मिल गया। और इसके साथ साथ एम्पलीफायर का जो मॉड्यूल है, पावर एम्पलीफायर का जो मॉड्यूल है, वो भी मैंने एम्पलीफायर चैनल से परचेस कर लिया। हालांकि परचेस करने का रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि मेरे मार्केट में यहाँ पर हीट सिंक, सारे कंपोनेंट्स, ट्रांजिस्टर, ये सब काफ़ी कॉस्टली मिलता है, इसलिए इस टाइप का एक कंप्लीट मॉड्यूल बना पाना, वो भी कम रेट में, बहुत मुश्किल था। देखिए यहाँ पर मुझे ये जो एम्पलीफायर मॉड्यूल मिल गया, ये डबल लेयर पीसीबी में है और ये मॉड्यूल की जो स्पेसिफिकेशन है वो मुझे पता है, इसीलिए अगर मुझे कंप्लीट एम्पलीफायर किसी को बनाकर देना है और मैं अपने ऊपर कोई हेडेक नहीं लेना चाहता, तो ये मॉड्यूल और ये कैबिनेट से बेहतर मुझे कोई ऑप्शन नहीं लगा, क्योंकि इसके अंदर ये जो मॉड्यूल है ये बहुत ही परफेक्ट मॉड्यूल है डबल लेयर पीसीबी में, और इसके अंदर लगभग 12 पेयर, मतलब 12 पेयर मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर्स हैं और दो प्लस दो यानी कि टोटल चार transistor pre and final driver, second pre और फाइनल ड्राइवर स्टेज में लगे हुए हैं। तो देखिए आप देख ही सकते हैं क्या बेहतरीन लुक है इस एम्पलीफायर मॉड्यूल का। Double layer PCB, white finishing और सभी कंपोनेंट बिल्कुल क्लियर क्लियरिटी के साथ बिल्कुल सजा सजा कर इस पीसीबी में लगाए गए हैं। तो दोस्तों डबल लेयर पीसीबी और सिंगल लेयर पीसीबी की बात करें तो जो प्रोफेशनल कंपनियां होती है वो सभी डबल लेयर पीसीबी में स्विच कर चुकी हैं, क्योंकि डबल लेयर पीसीबी में इस टाइप के पावर एम्पलीफायर मॉड्यूल से आपको एक बेहतर डिज़ाइनिंग मिलती है। इसके साथ साथ डबल लेयर पीसीबी का current carrying capacity compare to single layer PCB ज़्यादा होता है, क्योंकि डबल लेयर पीसीबी कर देने से आपके बोथ साइड में कॉपर ट्रैक्स आ जाते हैं और कॉपर ट्रैक्स के लिए आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा जगह मिलती है, जिससे उनकी थिकनेस है, मतलब जो उसकी विड्थ है वो ज़्यादा रखी जा सकती है। इस वजह से इनकी करंट कैरिंग कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके साथ साथ जो डबल लेयर पीसीबी होती हैं उनकी जो कॉपर का थिकनेस होता है एक तो विड्थ हो गया और जो उसका थिकनेस होता है वो भी काफ़ी अच्छा होता है, जिससे कि उनकी करंट कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होने से एम्पलीफायर बोर्ड काफ़ी रिलायबल हो जाता है। तो देख ही सकते हैं आप कितना बेहतरीन एम्पलीफायर बोर्ड है। मेरा तो दिल खुश हो गया इस टाइप के मॉड्यूल को देखकर, क्योंकि इसके अंदर मुझे बिल्कुल प्रोफेशनल पावर एम्पलीफायर की जैसी फीलिंग आ रही है, जो कि बड़ी बड़ी कंपनियाँ अपने एम्पलीफायर बोर्ड्स में इस टाइप के मॉड्यूल लगाकर सेल करती हैं। तो दोस्तों, मेरा काम यहाँ पर बहुत ही आसान हो गया इस टाइप के एम्पलीफायर मॉड्यूल को मिल जाने से। हालाँकि अगर मैं इसे खुद से बनाना चाहूँगा तो ये जो है मेरा इसका जो कॉस्ट है काफ़ी ज़्यादा पड़ जाएगा। तो दोस्तों, अगर कॉस्टिंग की बात आए तो सबसे पहले देख लेते हैं इसके अंदर कितने ट्रांजिस्टर है। तो मैं इसके ट्रांजिस्टर गिन लेता हूँ तो टोटल इसमें एक साइड में टोटल 14 ट्रांजिस्टर्स लगे हुए हैं। हालाँकि 14 ट्रांजिस्टर में से 12 ट्रांजिस्टर मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर के हैं और बाकी जो 4 ट्रांजिस्टर है वो ड्राइवर स्टेज के हैं। और ड्राइवर स्टेज में लगने वाले ट्रांजिस्टर भी एन जे डब्ल्यू सीरीज़ के हैवी ड्यूटी ट्रांजिस्टर्स हैं। तो यहाँ पर एन जे डब्ल्यू सीरीज़ का फ़ायदा ये है कि ये ट्रांजिस्टर टू एस सी बावन सौ यानी two S C five two double zero के मुकाबले काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है और उससे ज़्यादा रिलायबल भी है। तो देखिए इस बोर्ड के साथ यहाँ कनेक्टर्स भी मिल जाते हैं। तो ये इस टाइप के ये कनेक्टर्स हैं जिससे कि एलईडी के इंडिकेशन फ्रंट पैनल पर लेके जाए जा सकते हैं, जैसे कि सिग्नल, क्लिप, प्रोटेक्ट। ये आसानी से कनेक्टर इसमें फिट हो जाएँगे और आपको केवल एलईडी पर वायर्स होल्ड कर देने हैं। तो इतना कर देने से एलईडी के इंडिकेशन का भी जो झंझट है वो भी निकल जाता है। तो ओवरऑल ये अपने आप में एक कंप्लीट मॉड्यूल है, इस वजह से इसके अंदर सारी फैसिलिटी दी हुई है। दोस्तों, आप जैसे या मैं जो छोटे शहरों में रहते हैं, मतलब जो बड़े मेजर इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट है जैसे कि दिल्ली वगैरह, उनसे जो दूर रहते हैं, जो छोटे-छोटे गांव कस्बों में रहते हैं, उनके लिए इस टाइप के मॉड्यूल को बनाना मतलब काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है, क्योंकि उनके पास मटेरियल काफ़ी ज़्यादा, जो रॉ मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा हाई कॉस्ट में पहुंचता है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि इस टाइप के रेडीमेड बोर्ड ले ली जाए। तो दोस्तों, यहाँ पर एम्पलीफायर कनेक्शन काफ़ी हेल्पफुल हो रहा है उन लोगों के लिए जो दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और उनके मार्केट में इस टाइप के क्वालिटी प्रोडक्ट्स नहीं मिलते। इसके अलावा जो नज़दीक भी रहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के, यानी कि जो मुख्य शहरों में रहते हैं, उन लोग के लिए भी एम्पलीफायर कनेक्शन से प्रोडक्ट लेना काफ़ी अच्छा है, क्योंकि उन्हें reliable and best quality product available हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, जब भी आप इस टाइप का प्रोडक्ट यानी कि इस टाइप के एम्पलीफायर किसी कस्टमर को बनाकर देते हैं और वो कस्टमर उसे अपने कमर्शियल यूज़ के लिए इस्तेमाल करता है, यानी कि उससे वो इनकम जनरेट करता है, तो वो एक्सपेक्ट करेगा कि उसका जो प्रोडक्ट हो, उसे जो प्रोडक्ट दिया गया है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हो और किसी भी इन्वायरमेंट में अच्छी तरीके से काम करे। तो इसीलिए उसे रिलायबल एम्पलीफायर बनाकर देना ज़रूरी है और रिलायबल एम्पलीफायर देने के लिए आपको रिलायबल प्रोडक्ट ही लेना चाहिए। तो इस टाइप के प्रोडक्ट काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे।
जो कि आप किसी भी कस्टमर को अगर बना कर देते हैं इस टाइप के एम्पलीफायर मॉड्यूल से तो वो बेफिक्र तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकता है और इसके अलावा आउटडोर प्रोग्राम करके वो अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट कर सकता है। अब दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस बोर्ड का टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या है, तो चलिए उसे देखते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये बोर्ड में यहाँ पर वन टू थ्री फोर ये जो चार ट्रांजिस्टर है ये इनपुट के लिए है। और इनपुट ट्रांजिस्टर अक्सर आपने देखा होगा केवल दो ट्रांजिस्टर को लगाकर डिफरेंशियल पेयर बनाया जाता है, लेकिन इस बोर्ड में चार ट्रांजिस्टर को लेकर डिफरेंशियल पेयर बनाया गया है। मतलब ये दो एक साइड और ये दो एक साइड, इस तरीके से ये काम करते हैं। अब ये चारों ट्रांजिस्टर को पावर सप्लाई रेगुलेटेड मिलनी चाहिए, तो रेगुलेटेड पावर सप्लाई के लिए यहाँ पर ये दो ट्रांजिस्टर लगाए गए हैं फाइव फोर जीरो वन यहाँ इस साइड के लिए, और ये दो ट्रांजिस्टर लगाए गए हैं इस साइड के लिए। तो इस तरीके से ट्रिपल फाइव वन की ये दो ट्रांजिस्टर, इनको रेगुलेटेड पावर सप्लाई मिलती है इन दोनों ट्रांजिस्टर से, और यहाँ फाइव फोर जीरो वन के ये जो दो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इन दोनों को मिलती है पावर सप्लाई, ये दोनों फाइव फोर जीरो वन इनके ज़रिए रेगुलेटेड। तो यहाँ पर ये रेगुलेशन सर्किट बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। एम्पलीफायर चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, अक्सर छोटे एम्पलीफायर में ये रेगुलेशन पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता, केवल रजिस्टेंस लगा दी जाती है, जिससे छोटे एम्पलीफायर में तो खैर उतनी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब प्रोफेशनल पावर एम्पलीफायर की बात आती है तो ये इनपुट स्टेज बहुत ही बेहतरीन तरीके से स्ट्रेंथिंग होनी चाहिए और रेगुलेटेड होने चाहिए, क्योंकि सप्लाई में कई बार फ्लक्चुएशंस होते हैं, तो ये इनपुट सेक्शन में जो भी पावर सप्लाई आनी चाहिए वो फुली रेगुलेटेड होने चाहिए। इनपुट सेक्शन में यहाँ पर पावर सप्लाई के लिए ये दो रेजिस्टेंस लगाए गए हैं टेन ओम के, तो ये भी अच्छी क्वालिटी के इंडस्ट्रियल रेजिस्टेंस है ग्रीन वाले। तो और इसके साथ साथ यहाँ पर दो फिल्ट्रेशन कैपेसिटर है, यानी कि इनपुट सेक्शन में किसी भी प्रकार का नॉइज़, हमिंग ये आउटपुट सेक्शन तक नहीं जाना चाहिए, इसके लिए यहाँ पर ये जो फिल्ट्रेशन सेक्शन है उसे काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। नेक्स्ट, इसके बाद इसका जो आउटपुट आएगा ये प्री ड्राइवर स्टेज में चला जाता है। प्री ड्राइवर स्टेज में देखिए जो फ्रीक्वेंसी बाइंड करनी है हमें, तो उसके लिए यहाँ पर ये कैपेसिटर लगाए गए हैं इसी के अक्रॉस में, यानी कि इसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है इसे हाइयर साइड में रखने के लिए टेन पी एफ का कैपेसिटर लगाया गया है, यानी कि इसके ज़रिए यहाँ पर जो है ये एम्पलीफायर मॉड्यूल हाइयर फ्रीक्वेंसी, जो मैक्सिमम हाइयर फ्रीक्वेंसी हो सकती है, जो ऑडिबल फ्रीक्वेंसी होती है, उसको ये इजीली सपोर्ट करेगा। इसके बाद इसका जो बायस नेटवर्क है ये फिक्स्ड बायस में बनाया गया है, यानी कि प्रीसेट का कोई झंझट नहीं है, यानी कि अगर जैसे जिन जिन एम्पलीफायर में प्रीसेट्स लगा होता है, अगर वो प्रीसेट ओपन टाइप के होते हैं तो कई बार धूल, डस्ट, मॉइस्चर के कारण उस प्रीसेट की वैल्यू चेंज हो जाती है और इसी कारण एम्पलीफायर का जो फंक्शन है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो ऐसे में इस ट्रांजिस्टर, यहाँ पर जो बायस ट्रांजिस्टर है उसको फिक्स टाइप का बायस सिस्टम दिया गया है, जिससे कि अगर मॉइस्चर डस्ट से अगर इसके ऊपर कीट के ऊपर डस्ट भी आता है तो इसके बायस सिस्टम पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर फिक्स बायस वाला पॉलिसी है। तो इस तरीके से ये बायस सेक्शन भी काफ़ी बेहतरीन स्ट्रेंथिंग है, मतलब इसमें रिलायबल है ये बायस सेक्शन, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद ये आउटपुट चला जाता है ड्राइवर सेक्शन में। तो देखिए ड्राइवर सेक्शन में यहाँ पर दो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, एक प्री ड्राइवर एक फाइनल ड्राइवर। तो इस तरीके से ये दो ट्रांजिस्टर लग जाने की वजह से इसका जो मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर की ड्राइविंग कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस तरीके से मेन आउटपुट में देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, यानी कि टोटल बारह पेयर को ड्राइव करने के लिए यहाँ पर इस तरीके से प्री ड्राइवर और फाइनल ड्राइवर में सेम उसी सेम नंबर के ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं एन जे डब्ल्यू सीरीज़ के। तो एन जे डब्ल्यू सीरीज़ का एक ट्रांजिस्टर मैक्सिमम 15 एम्पियर, हालांकि उसका पीक पॉइंट है 15 एम्पियर, तो लेकिन ये जो 12 पेयर लगे हुए हैं तो 12 पेयर को ड्राइव करने के लिए एन जे डब्ल्यू सीरीज़ का यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर काफ़ी हैवी ट्रांजिस्टर है, यानी कि ड्राइवर स्टेज इसकी बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथिंग है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर इसमें प्रोटेक्शन क्या क्या है। तो देखिए दोस्तों, ये इसके अंदर एक बहुत ही बेहतरीन प्रोटेक्शन ये है कि ये सारे मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर इनको सेफ ऑपरेटिंग एरिया में चलाने के लिए यहाँ पर ये दो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। ये दो ट्रांजिस्टर से इसका हर एक ट्रांजिस्टर का मेन आउटपुट करंट कितना होगा ये कंट्रोल हो जाता है। चाहे हम इसमें एक ओम का लोड लगाए, दो ओम का लोड लगाए, या फिर ये कभी शॉर्ट सर्किट भी हो जाए आउटपुट। तो आउटपुट जैसे इसका हमारा स्पीकर आउटपुट अगर कभी शॉर्ट सर्किट हो भी जाता है तो ये दोनों ट्रांजिस्टर सेम टाइम में एक्टिव हो जाएंगे और जो बायस वोल्टेज है उसको ये ज़ीरो कर देंगे, जिससे कि मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर बंद हो जाएंगे, जिससे कि शॉर्ट सर्किट होने पर यानी कि मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर को कोई खतरा नहीं रहेगा। एक दो तरीके की ट्रिपिंग पॉलिसी होती है। एक तो रिले ट्रिप कराया जाता है, आपने देखा होगा कि स्पीकर शॉर्ट करने पर रिले भी ट्रिप होती है, लेकिन इसमें रिले ट्रिपिंग का ऑप्शन नहीं रखा गया है, इसमें बायस वोल्टेज को किल करने का ऑप्शन रखा गया है। ये बहुत ही फास्ट तरीका होता है जिसको हम वी आई लिमिटर के नाम से भी जानते हैं, यानी कि हमारा मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर का आउटपुट करंट जितना उसके ऊपर लोड पड़ेगा, उसके ऊपर कितने एम्पियर का लोड पड़ रहा है, ये फिक्स करते हैं ये दो ट्रांजिस्टर।
दोस्तों, यहाँ पर N J W zero two eighty one and three zero two इसका एक पेयर वन फिफ्टी वाट तक इजीली पावर आपको दे सकता है पीक पॉइंट पर। दोस्तों, इसके साथ साथ एन जे डब्ल्यू सीरीज़ के ट्रांजिस्टर का एन पी एन और पी एन पी ये जो पेयर होता है, इसकी एच एफ ई मैचिंग काफ़ी हद तक मिलती जुलती है। यानी कि इनके एन पी एन और प्लस पी एन पी इनके बीच का जो टॉलरेंस है वो मिनिमम होता है। अगर टू एस ई सीरीज़ की बात की जाए तो उसमें हो सकता है थोड़ा ज़्यादा टॉलरेंस हो। अगर आप डेटा शीट की ओर गौर करेंगे तो आपको उसमें टॉलरेंस के बारे में अगर लिखा होगा तो आप देख सकते हैं। मैंने एन जे डब्ल्यू सीरीज़ की जो डेटा शीट है उसे चेक की है तो इसमें जो टॉलरेंस की बात कही गई है एन पी एन और पी एन पी के टॉलरेंस की, तो उसे मिनिमम बताया गया है। तो इस तरीके से एक ओरिजिनल एन जे डब्ल्यू सीरीज़ के ट्रांजिस्टर लगा देने से इस बोर्ड की पॉजिटिव एंड निगेटिव साइड दोनों साइड का परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर हो जाता है। दोस्तों, ये बोर्ड 80 वोल्ट डीसी 25 एम्पियर इसके लिए बेस्ट पावर सप्लाई रहेगी, क्योंकि ये 2000 वाट का है। अगर हम 80 वोल्ट पर 10 एम्पियर कंसीडर करें तो 800 वाट होता है, 20 एम्पियर पे 1600 वाट, और हम इसको मान लेते हैं 25 से 30 एम्पियर भी कर देते हैं तो हमें करेक्ट 2000 वाट के आसपास आउटपुट मिल जाएगा। तो अगर 2000 वाट का आउटपुट लेते हैं तो एन जे डब्ल्यू के एक पेयर के ऊपर लगभग 2 से 2.5 एम्पियर का करंट फ्लो होगा। तो जो इसके सेफ जोन में है, क्योंकि यहाँ पर वी आई लिमिटर इसको सेट किया गया है कि इसका एक ट्रांजिस्टर मतलब एक पेयर ट्रांजिस्टर पर 2.5 एम्पियर मैक्सिमम फ्लो हो, उसके आगे इसमें करंट फ्लो ना हो। तो दोस्तों, अगर हम 12 पेयर की बात करें, एक पेयर पर 2.5 एम्पियर करंट अगर चलता है तो 12 पेयर पर हमें 30 एम्पियर का मैक्सिमम करंट मिल जाएगा। और 30 एम्पियर यानी कि 80 इंटू थर्टी करेंगे आप तो इस तरीके से ये 2000 वाट को कैपेबल है, बिल्कुल हैंडल कर सकता है। और डबल लेयर पीसीबी होने के कारण इसका जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होता है वो काफ़ी बढ़ जाता है, क्योंकि टॉप साइड से भी लेयर होता है और बॉटम साइड से भी लेयर होता है। और टॉप साइड और बॉटम साइड में लेयर डिवाइड हो जाने के कारण हर एक लेयर का थिकनेस ज़्यादा रखा जा सकता है, जिससे कि इसका ओवरऑल करंट कैरिंग कैपेसिटी अच्छा होता है। यानी कि अगर सिंगल साइड पीसीबी की बात करूँ तो सिंगल साइड पीसीबी में जब भी, भी फुल आउटपुट पर बहुत से एम्पलीफायर चलते हैं तो करंट ज़्यादा चलने के कारण जो कॉपर ट्रैक है वो कई बार जल जाया करती है, लेकिन डबल लेयर पीसीबी में इस प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। तो दोस्तों, ये बोर्ड अपने आप में बहुत ही बेहतरीन है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो इस बोर्ड को एक ख़ास बात यह कि अगर इसे हम किसी भी एम्पलीफायर में किसी कस्टमर को लगा कर दे देते हैं तो हमें उतना कोई टेंशन नहीं रहता कि ये वर्क कैसा करेगा, क्योंकि ये सभी इसके अंदर सभी फीचर्स हैं, सेफ्टी फीचर्स हैं, इंडिकेशंस हैं, रिले प्रोटेक्शंस हैं, V I R V I limiter protections हैं।
तो दोस्तों इस टाइप के बोर्ड को अगर हम किसी कस्टमर को एम्पलीफायर में लगा कर दे सकते हैं या फिर कोई एम्पलीफायर बनाकर इस बोर्ड को हम उसे लगा कर देते हैं तो ज़्यादा कोई परेशानी वाली बात नहीं रहती है, क्योंकि इसमें सभी फीचर्स अवेलेबल है। जैसे कि इंडिकेशंस हो गया, डीसी फॉल्ट प्रोटेक्शंस हो गया, वीआई लिमिटर हो गया, मतलब ओवरऑल जो भी ट्रांजिस्टर लगा है वो सेफ जोन में रहता है, उसके एक्टिव रीजन में ही रहता है, उसके रीजन के बाहर नहीं जाता, जिससे कि ट्रांजिस्टर के फेल होने का चांसेस नहीं रहता है। बशर्ते आपको एक बार देख लेना है कि किसी भी तरीके के ये जो फास्टनर नट बोल्ट है ये कहीं कोई लूज़ ना रहे, क्योंकि इस टाइप के एम्पलीफायर में ये जो भी आउटपुट ट्रांजिस्टर है हीट सिंक के ऊपर अच्छी तरीके से टाइट होना ज़रूरी है। तो हालांकि मैंने चेक कर लिया, इसमें किसी भी प्रकार का कोई लूज़ नहीं है, मतलब वर्कमैनशिप में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही परफेक्ट वर्कमैनशिप है, एक एक चीज़ को बराबर ध्यान देकर लगाया गया है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं लास्ट में मैं यहाँ पर झोबल नेटवर्क की बात करता हूँ। तो यहाँ पर एक कॉइल आप देख रहे हैं, तो ये कॉइल के अंदर में रजिस्टेंस लगा हुआ है। तो ये कॉइल के अंदर में रजिस्टेंस लगा होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब भी भी इस एम्पलीफायर से जो आउटपुट निकल रहा है उसके अंदर जो भी हायर फ्रीक्वेंसी है, मतलब 20 किलो हर्ट्ज जो आप सुन नहीं सकते, उससे जो भी ज़्यादा हायर फ्रीक्वेंसी है, जो ऑसिलेशंस वगैरह है, उसे स्पीकर तक पहुंचने से रोकने के लिए यहाँ पर ये एक इंडक्टर कॉइल लगा हुआ होता है। ये इंडक्टर कॉइल का इंडक्टेंस काफ़ी कम होता है। इंडक्टेंस कम होने की वजह से ये हायर फ्रीक्वेंसी को ही ट्रैप करेगा। देखिए जैसे जैसे किसी भी कॉइल का इंडक्टेंस बढ़ते जाता है तो वो कम यानी कि लोअर फ्रीक्वेंसी को ब्लॉक करने लगता है, लेकिन जैसे जिसका इंडक्टेंस काफ़ी कम रहेगा तो उतनी ज़्यादा हायर फ्रीक्वेंसी को ये ब्लॉक करेगा। तो हमें हायर फ्रीक्वेंसी को ब्लॉक करना है, बट जो लिसनिंग फ्रीक्वेंसी है यानी 20 किलो हर्ट्स या उससे कम की फ्रीक्वेंसी को ब्लॉक नहीं करना है, इसके लिए यहाँ पर ये एक इंडक्टर कॉइल लगाया जाता है। अब जो हाई फ्रीक्वेंसी के अक्रॉस में जो मतलब ट्रैप्ड है फ्रीक्वेंसी, जो हाई फ्रीक्वेंसी है वो स्पीकर पर नहीं जा रही, इधर भी नहीं जा रही, इसके बीच में ट्रैप्ड है, तो उसको हीट में डिसिपेट करने के लिए इसके अक्रॉस में रेजिस्टेंस लगाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है फाइव वाट का, तो यानी कि जो हाई फ्रीक्वेंसी के जो वोल्टेजेस है वो इस रेजिस्टेंस के ज़रिए हीट में डिसिपेट हो जाएंगे। तो ये एक परफेक्ट झोबल नेटवर्क है, यानी कि ये झोबल नेटवर्क का जो पार्ट है ये बहुत ही परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। तो इसके अलावा एक झोबल नेटवर्क का एक और पार्ट होता है जीरो पॉइंट वन माइक्रोफैराड का कैपेसिटर एंड टेन ओम का रेजिस्टेंस, तो वो यहाँ पर ये लगा हुआ है। तो ये जीरो पॉइंट वन माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है यहाँ पर, और ये लगभग ढाई सौ वोल्ट के करीब में होता है।
यहाँ कितने वोल्ट में लगा है देख लेते हैं। यहाँ 310 वोल्ट का लगा हुआ है, यानी कि ये इसका जो वोल्टेज है बिल्कुल परफेक्ट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। हालांकि 100 वोल्ट मिनिमम होना चाहिए, लेकिन यहाँ 310 वोल्ट का बॉक्स टाइप लगा हुआ है, तो ये अच्छी क्वालिटी का कैपेसिटर है, जिससे कि ये झोबल नेटवर्क ये बहुत ही यहाँ पर जो झोबल नेटवर्क की कंडीशन है ये बोर्ड उसको परफेक्टली फुलफिल करता है। तो दोस्तों अब बात रही इसके टेस्टिंग वगैरह की, तो उसे नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.